हेलो एब्रिवान वेलकम टू ऑनलाइन स्टेडी पॉइंट फिलहाल हमने अर्थ शास्त्र एकोनॉमिक्स शुरू किया है और उसमें आज हमारा थर्ड टॉपिक है और वो क्या है बेसिक्स ऑफ एकोनॉमी इस वीडियो में हम सेक्टर्स ऑफ एकोनॉमी टाइपस ऑफ जिसमें GDP, NDP, GNP, NNP इन सभी के बारे में देखने वाले हैं तो आज का वीडियो बहुत इंपोर्टन रहने वाला है तो वीडियो को लास्त तक देखेगा और अगर पसंद आये तो लाइक तो कर दिया करो यार क्या जाता है हमें ही थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि अर्थवस्था के प्रकार कौन से हैं तो यह सभी प्रकार है अर्थवस्था के पुझीवादी अर्थवस्था राज्य अर्थवस्था और मिश्रित अर्थवस्था यह तीन प्रकार की अर्थवस्था हैं हमें विश्व में देखने को मिलती हैं ठीक है कुछ कंट्रीज है जो पूँजी वादी या फिर capitalistic economy अपनाती है कुछ countries ऐसी है जो state economy अपनाती है और कुछ जैसे की India mixed economy को follow करती है तो इसलिए तीन प्रकार की अर्थ व्यवस्था है मुखे रूप से हमें विश्व में देखने को मिलती है next question है पूंजीवादी अर्थवेवस्था का उद्गम श्रोत Adam Smith की कौन सी किताब को माना जाता है तो पूंजीवादी अर्थवेवस्था इसका उद्गम श्रोत मतलब इसकी जो हम शुरुवात देखते हैं सबसे पहले इसकी बात किस ने की थी तो Adam Smith ने की थी और Adam Smith की जो बुक थी The Wealth of Nations ठीक है इस बुक में इन्होंने पुझीवादी अर्थवस्था के बारे में जिक्र किया है और यहीं से पुझीवादी अर्थवस्था की शुरुआत मानी जाती है यह बुक का डेट भी सन भी याद रखेगा 1776 ठीक है 1776 में यह बुक रिलीज हुई थी The Wealth of Nations और इसी में पुझीवादी अर्थवस्था के बारे में बात की गई थी किसकी बुक Adam Smith की जो की अर्थशास्तर के जनक है अगला प्रशना है पुझीवादी अर्थवस्था की शुरुआत सर्व प्रथम किस देश में हुई सबसे पहले किस देश ने पुझीवादी अर्थवस्था को अपनाया तो यह कंट्री है अमेरिका ठीक है United States of America USA से इसने सबसे पहले पुझीवादी अर्थवस्था की शुरुआत की फिर आते हैं राज्य अर्थवस्था पर जो की दूसरा प्रकार है अर्थवस्था का इसका सिधान्त पहली बार किस ने दिया था और जिन्होंने ये सिधान्त पहली बार दिया, उन्हें ही विग्यानिक समाजवात का जनक भी कहा जाता है ठीक है, तो ये याद रखेगा कार्ल मार्क्स बहुत नाम सुना होगा आपने इनका और इन्ही के विचारों को हम आज मार्क्सवात के नाम से जानते हैं Marxism के नाम से जानते हैं तो इन्होंने ही राज्य अर्थवस्था का सिधान्थ पहली बार दिया था और इन्हीं को वेग्यानिक समाजवात का जनक का जाता है तो राइट अंसर है B. Karl Marx Next question है राज्य अर्थवस्था को अन्य किन नामों से जाना जाता है तो राज्य अर्थवस्था आपने इसे समाजवादी अर्थवस्था के नाम से आमतोर पर सुना होगा समाजवादी यानि की सोशिलिस्टिक एकॉनमी इसके अलावाई से ग्यार बाजारी अर्थवस्था के नाम से भी जाना जाता है और किंद्रिकृत नियोजित अर्थवयवस्था के नाम से भी जाना जाता है तो इसका आंसरों गा उप्रोक्त सभी next question है समाजवादी अर्थववस्था को अपनाने वाला पहला देश कौन सा है पूंजीवादी अर्थवेवस्था सबसे पहले अपनाई अमेरिका ने समाजवादी अर्थवेवस्था सबसे पहले ये अपनाई गई रूस के दवारा ठीक है और कब अपनाई गई ये भी याद रख सकते हैं आप आपने रूस की क्रांथी सुना होगा कब हुई थी? 1917 में 1917 में हुई थी रूस की qranthi, जिसे Bolshevik qranthi के नाम से हम जानते है तो इस qranthi के बाद ही रूस में समाजवादी अर्थ्ववस्ता इसको अपनाया गया था मिश्रिद अर्थ्ववस्ता से क्या दात पर है? मिशृत अर्थविवस्ता या फिर Mixed Economy या तीसरा टाइप है economy का, अर्थविवस्ता का, तो मिशृत अर्थविवस्ता इन में से किसे कहेंगे ? तो मिशृत अर्थविवस्ता होती है निजी और सार्वजनिक दोनों का सह्ष अस्दित्वु अब देखे थोड़ा सा तीनों अर्थवेवस्थाओं के बारे में देख लेते हैं क्या क्या होती है तो पुंजी वादी अर्थवेवस्था की हमने बात की थी सबसे पहले पुंजी वादी अर्थवेवस्था क्या होती है निजी अर्थवेवस्था भी इसको बोलते हैं जो क तो समाजवादी अर्थवेवस्था इसमें क्या होता है इसमें जो भी बाजार में निड़े लेनी की जो भी शक्ति है वो दे दे जाती है राज्ये के हाथों में ठीक है तो इसलिए जो समाजवादी अर्थवेवस्था है उसे गैर बाजारी अर्थवेवस्था भी का जाता ह कि बासार की जो भी शक्तियां है राज्य की नियंद्रण में होती हैं इसलिए समाजवादी को राज्य नियंद्रित अर्थ्वेवस्था भी बोलते हैं और वहीं मिश्रित की जब बात करते हैं मिश्रित मतब मिक्स्ट तो पूंजीवादी और समाजवादी दोनों का तो होता है ठीक है फिर नेक्स कोशिन है मिश्रित अर्थव्यवस्था का सिधान्त किस ने दिया इन में से किस ने मिश्रित अर्थव्यवस्था का सिधान्त दिया पूजी वादी अर्थव्यवस्था का सिधान्त किस ने दिया था बताएए एडम स्मित ने ठीक है समाज तो आप इसको जिस तरह से भी प्रणाउंस करें कर लिजेगा जॉन मिनार्ड कीन्स इन्हों ने मिश्रित अर्थववस्था का सिधान सबसे पहले दिया था नेक्स्ट क्वेशन है मिश्रित अर्थववस्था का आरंभ कब हुआ इसकी शुरुवात कब हुई हमने देखा 1776 में जो बुक रिलीज हुई थी Adam Smith की The Wealth of Nations उसमें पहली बार पुझीवादी अर्थववस्था की बात की गई थी है ना उस सिध्धान पुझीवादी अर्थ का आरंभ कब हुआ था इनमें से कौन से सन में मिश्रित अर्थववस्था की शुरुवात हुई थी तो याद रखेगा 1948 में मिश्रित अर्थववस्था की शुरुवात हुई 1948 में तो बहुत जादा पुराना नहीं है हमने भी last question में देखा ही ना इस सिधान के जनक कौन है जौन मिश्रित अर्थववस्था का यह कब दिया? 1936 में इनकी भी एक बुक आई थी बुक का नाम क्या था? The General Theory of Employment, Interest and Money तो 1936 में इनकी बुक आई थी और इस बुक में ही इन्होंने यह सिधान दिया था तो 1936 में सिधान दिया इससे पहले क्या हुआ था? हम 1939 में जो मंदी आई थी वैश्विक मंदी उसके दोरान क्या हुआ कि पुझी वादी अर्थववस्था और समाज वादी अर्थववस्था सभी फेल हो चुकी थी है ना पूरी दुनिया मंदी पूरी दुनिया के सामने को मिलता है मिश्रित अर्थवबस्था का 1936 में देखने को मिलता है और पहली बार यह शुरुबात कभाए 1948 में हुई We just कोशन है मिश्रित अर्थवस्था को अपनाने वाला पहला देश कौन सा है पूंजी वादी अर्थवस्था सबसे पहले युएसे ने अपनाई समाज वादी अर्थवस्था सबसे पहले रश्या ने रूस ने अपनाई और मिश्रित अर्थवस्था यह सबसे पहले फ्रांस न नहीं हुआ है ठीक है राज्य का भी नियंद्रन रहता है और नीजीजी शेत्र के पास भी प्रौपर शक्तियां हैं नेक्स्ट क्वेशन है अर्थवेवस्था को कितने शेत्रों में बाटा चा सकता है तो आप जब को पता ही होगा उप्रोग सभी प्राथमिक शेत्र यानि की उद्योग तो आप समझी गए होंगे, सेवा में हम उसलिए शिक्षा और परेटन जैसे चीज़ों को देखते हैं, तो यहां पर बता ही प्राथमिक शेत्र कौन है, उद्योग से तो आप पैचान जाएगे कि यह सेकेंडरी सेक्टर का है, बैंकिंग यह थर्ड सेक्टर है, त उद्खनन, उद्खनन प्रात्मिक शेत्रक में क्यों है, क्योंकि प्रात्मिक शेत्रक या फिर प्रामेरी सेक्टर जो है, ऐसा शेत्र है जहां पर प्राकृतिक संसाधनों को कच्छे तोर पर प्राप्त किया जाता है, क्रिशी इसमें आ जाती है, मचली पालन इसमें आ जा कौन देता है इन में से कौन सा शेत्र है जो भारती अर्थ विवस्था में सबसे आधिक योगदान देता है तो इस समय फिलाल सेवा शेत्र ऐसा शेत्र है जो कि सबसे जादा योगदान देता है ठीक है सर्विस सेक्टर सबसे जादा योगदान देता है फिर अगला प्रेशन है केंद्रिय सांखी की संगठन यानि कि CSO के द्वारा ठीक है सेंट्रल स्टेस्टिक स्टेस्टिक्स ऑफिस के द्वारा ठीक है सी है अगर हमें किसी देश का आर्थिक विकास जानना है तो उसके लिए सबसे बहतर माप कौन सी होगी इन में से तो वो होती है प्रतिव्यक्ति आए ठीक है जिसे कहा जाता है पर वर्ष डिसाइड कर लिया जाता है कि आज जो भी सिचुएशन है हम उसकी क्योंकि हम जो कह रहे हैं कि आज हमारी जीटीपी तर कितनी है आज हमारी प्रतिवक्ति आये कितनी है तो हमें किसी चीज़ से कंपेर करना है न उसको जैसे कि एक्जामपल लेते हैं वीकली करेंट अफेर्स का मैं उसमें हमेशा कहते हूं टेस्ट की तरह दीजिए आपने आज का जो वीकली टेस्ट दिया करेंट अफेर का उसमें आपके जो मार्क्स आए वो अच्छे है या बुरे हैं या आप कैसे डिसाइड करेंगे कि पहले वाला उसमें आपके मार्क्स जयस कैसे थे उसमें आपके जञडा थे तो अभी आपका प्रफॉर्मेंस खराब हो गया थाथ है तो इसी चीशसे करते हैं 2011 12 पहलेrent 4 5 यहाँ करता था लेकिन अब इसको चेंज करके 2001 बारा कर दिया गया है नेक्स कोशन है कि किसी देश की अर्थवुस्था में खथ रहा है तो इसका क्या मतलब निकाला जासकता है अगर क्रिशी शेतर synagogue track घट रहा है तो इन में से क्या मतलब निकाला जाएगा तो इन में से मतलब होगा कि देश विक्सित बनने की दिशा में बढ़ रहा है हम विक्सित देशों को देखते हैं तो उनमें कौन से शेतर का जाधा योगदान होता है तो हम देखते हैं जो सेकिंडरी सेक्टर होता है औ अगर खृषी शेत्र का युगदान घट रहा है, इसका मतलब है कि देश विक्सित बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। अगला प्रशन है, देश के लिए राश्ट्रिय आय का पहला अनुमान किसने तयार किया था। इंपोर्टन्ट है जो नेशनल इंकम है, देश की सबसे पहले इसका अनुमान किसने तयार किया था तो याद रखेगा दादा भाई नहरु जी ने, ठीक है। प्रतिव्यक्ति आय निकालने के लिए राश्ट्रिय आय को भाग दिया जाता है, किस से भाग दिया जाता है। पहला मानव विकास सूचकांग, Human Development Index, जो हम हर साली आकड़े देखते हैं कि देश कितनी आर्थिक वृद्धी कर रहा है। मानव विकास सूचकांग के शुरुवात की गई, कब की गई 1990 में और किसके द्वारा पहली बार इसे तयार किया गया था। तो महबूब उलहक, पाकिस्तान की अर्थ शासरी हैं, इन्होंने पहला मानव विकास सूचकांग तयार किया था। ठीक है, और अभी जो 2019 में मानव विकास सूचकांग की रिपोर्ट आई थी, उसमें भारत का प्लेस कौन सा है, 129 ठीक है। इससे पहले 130 हुआ करता था, इससे पहले के साल, और ये 129 हमने एक अंग की बढ़ोतरी किया इसमें। और अगर पूछा जाए, किसके द्वारा मानव विकास सूचकांग जारी किया जाता है, तो बहुत इंपोर्टेंट है, याद रखेगा, UNDP के द्वारा, United Nations Development Program, जिसका है न्यू यू यॉर्क में, तो UNDP के द्वारा मानव विकास सूचकांग जारी किया जाता है, और पहली भार महबूब उलहक ने इसे तयार किया था, भारत में वित्तिय वर्ष कौन से होता है, हमारा वित्तिय वर्ष क्या है, हम जब Western countries को देखते हैं, तो वहाँ पर उनका वित्तिय वर्ष एक जनवरी से 31 दिसमबर ये वाला होता है, लेकिन हमारे हां यह नहीं है, हमारा वित् सबसे पहले हुआ था 1949 में आद रखेगा 1949 राष्ट्रिय आय समिती के अध्यक्ष कॉंधेन में से तो यह महाल नोबिस PC महाल नोबिस और यह किस से जुड़े हुए है यह जो दूसरी पंच वर्शे योजना थी उसका प्रारूप भी इन्हों नहीं तयार किया था तो इसलिए राष्ट्रे की गणुना क्यों सबस्काषब के ताकि फिर राष्ट्रे की घंटर की काम कर रहा है और एक राष्ट्रे की घंट्री का घंट का कंपैरेजन करना हो जब अलग-अलग देशों की राश्ट्रियाय का comparison करना हो वहां भी राश्ट्रियाय important role play करता है अब राश्ट्रियाय की गढ़ना किस तरह से होती है वस्तू और सिवा जो भी देश के अंदर जिन भी वस्तूओं का उत्पादन हुआ जो भी सिवायं provide की गई एक वर्ष के अंदर उन कीमतों की गढ़ना की जाती है और फिर उसी का total निकाल कर बोल दिया जाता है कि राश्ट्रिया है है ना तो यहां पर इसका right answer होगा प्रचलित और स्थिर कीमतों दोनों कीमतों पर प्रचलित कीमत पर भी और स्थिर कीमत पर भी अब यह दोनों क्या है प्रचलित कीमत और स्थिर कीमत स्थिर कीमत है स्थिर मतलब जिसमें कोई change नहीं हो रहा तो हमने देखा था ना आधार वर्ष या फिर base year ही होता है स्थिर कीमत बेस एर में जो कीमतें रही जिन चीज़ों की उनको माना जाता है स्थिर कीमत और बारा-बारा में जो कीमते रही होंगी वस्तों और सिवाओं की वो आज तो नहीं है तो बहुत अंतर होता है स्थिर कीमत है मतलब उस टाइम पर जो थी उन्हें ही अमने मान लिया बेसियर के तौर पर और प्रचलित कीमत आज जो वर्तमान में कीमत है तो इन दोनों का ही प्र बहुत करते हैं राश्च्च्छा के गड़ना करने में और विकसित देष्ट कीमत कीमत का बहुत करते हैं भारत शुरूद में तो सिर्फ इस्थिर कीमत कीमत को प्रियों आज तो हम ऐसे यह करते हैं कि महंगाईदर साल बसरा बढ़ती जा रही है और महंगाई दर अगर बढ़ रही है तो सरकार को ये पता होना चाहिए कि महंगाई दर बढ़ने के साथ लोगों की आये में कितना change आ रहा है क्योंकि जब तक ये पता नहीं होगा अगर हम स्थिर कीमतों को ही लेकर चलेंगे तो लोगों की आये में तो चेंज आयेगा लेकिन कीमतों में चेंज नहीं दिखाई देगा तो इसलिए हमें ज़रूरत है प्रचलित कीमत पर भी राष्ट्रे आए के गढ़ना करने की ताकि सरकार जो भी स्कीम चलाती रहती है गरीबी उन्मूलन के लिए जो प्रयास करती रहती है वो सफल हो पाएं ठीक है नेक्स कोशन है निमन में से कौन से विधी सकल घरेलो उतपाद यानि की जीडीपी की गढ़ना करने की नहीं है तो जीडीपी की गढ़ना उतपाद विधी के अधार पर भी किया जाता है आए विधी के अधार पर भी होती है व्यविधी के अधार पर भी होती है रासमान लागत विधी के अधार पर नहीं होती है ठीक है तो ये इसका अंसर होगा डी ठीक है रासमान लागत विधी ये GDP की गढ़ना करने की विरी नहीं है नेक्स्ट है एक देश में एक वर्ष में देश भर में आर्थिक क्रियाओं से आए की कुल मात्रा को क्या कहा जाता है तो इसे कहा जाता है राष्ट्रिय आए या फिर नेशनल इंकम और देखिए आपको यहां पर डेफिनिशन ही मिल गए नेशनल इंकम की यह क्या है एक देश में एक वर्ष में देश भर में आर्थिक क्रियाओं से आए की कुल मात्रा ठीक है एक साल के अंदर एक देश में जितनी भी आर्थिक क्रियाओं हुई है और आर्थिक क्रियाओं से जो भी आए हुई है उसकी कुल मात्रा को का जाता है राश्ट्रिय आये है ना पूरे देश की आये एक साल के अंदर उसे का जाता है राश्ट्रिय आये और नेक्स कोशन है भारत की अर्थववस्था को किस वर्ष तक पांच ट्रिलियन डॉलर का बनाने का लक्षे रखा गया है तो भारत की अर्थववस्था को दो हजार चौब trillion dollar की है वैश्विक आधार पर भारत की अर्थवस्ता पांच वे नंबर पर है और अगर क्रेश शक्ति सम्ता की अधार पर यानि की PPP पर चेजिंग पावर पैरिटी के अधार पर देखें तो भारत की GDP तीसरे स्थान पर है ठीक है और हम हमारा जो लक्षे है 5 trillion dollar की अर्थवस्था बनना है फिलाल 2.9 trillion dollar है बाकी देशों से compare करें तो USA की अर्थवस्था कितनी है तो यह 20 trillion dollar की है तो बहुत जादा है यह पाकिस्तान की 314 billion dollar ठीक है हमारी trillion में है पाकिस्तान billion और चीन की देखें तो चीन की भी जादा ही है 13 trillion dollar यह वर्ड बैंक की तरफ से जारी किये गए ऑफिशल आकड़े हैं 2018 की मुझे मिले तो वही आपके लिकर आई हूं दिखाने के लिए तो इस तरह से वर्दमान में भारत की अर्थवस्था 2.9 ट्रिलियन डॉलर की है और हमारा लक्षे है कि 2024 तक हमें 5 ट्रिलियन डॉलर की अर क्योंकि important चीजे है राष्ट्रे आये अगर हम पढ़ रहे हैं तो इन्हें पढ़ना बहुत जरूरी है तो इसलिए मैंने सुचा इसको ऐसे ही मुझे explain कर देना चाहिए ताकि हर एक चीज़ क्लियर हो जाए अच्छे से तो देखते हैं किसी भी देश की आये को आकलित करने क सकते हैं कौन-कौन से हैं पहला है GDP GDP यानि की gross domestic product जिसे कहते हैं सकल घरेलू उतपाद फिर दूसरा है NDP यानि की net domestic product जिसे कहते हैं शुद्ध घरेलू उतपाद फिर है GNP यानि की gross national product जिसे कहते हैं हिंदी में सकल राष्ट्रे उतपाद और फिर आ जाता है चौथा NNP या अर्थ्यवस्था में एक वर्ष में उत्पादित सभी वस्थों और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्या इसे क्या कहा जाता है GDP किसी भी अर्थ्यवस्था में एक वर्ष में उत्पादित सभी वस्थों और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्या यह होता है GDP फिर आते हैं हमेशा एक वर्ष के दोरान होने वाली मुल्य कटciplách याने कि GDP हम निकाल घृती को मैनस अपसे शोरूम से निकली उसके बाद उनके मूले में गिरावट आ जाती है और इसके अलावा घिसावट होती है मशीन्स वगेरा जो होती है उनमें तो उसकी वज़े से उनके मूले में कमी आ जाती है तो वही जो कमी आई है उसी को यहां पर घिसावट बोला गया है और GDP में दो देशों के बीच में comparison करना हो दो देशों की आयक का comparison करना हो राश्य आयक का comparison करना हो तो उसके लिए GDP का प्रयोग ही किया जाता है और यही सबसे सटीक मादेम होता है दो देशों के बीच comparison करने का उसके अलावा GDP से जो आकड़े हमें मिलते हैं वो quantitative होते हैं qualitative नहीं होते यानि कि इससे हमें सिर्फ परिणाम प्राप्त होते हैं हमें इससे quality प्राप्त नहीं होती वस्तुओं और सेवाओं का मूले कितना है वो पता चलता है आखड़े पता चलते हैं लेकिन वस्तू और सिवाओं की गुडवत्ता किस परकार की है ये पता नहीं चलता वही हम NDP को देखें तो इससे गुडवत्ता का भी पता चलता है क्योंकि इसमें क्या है गिसावट को माइनस कर दिया जाता है तो अगर घिसावट को मायनस कर रहे हैं, मूले कटोटी को हटा रहे हैं, तो यह पता चलता है ना कि वस्तू की गुर्वता किस परकार की है, मूले कटोटी किसी वस्तू में बहुत जल्दी आ जाती है, या फिर वस्तू का हम बहुत लब में समय तक यूज़ करते हैं, उसके बाद उसकी मूले कटाती होती है ठीक है तो इस तरह से GDP और NDP यह दोनों हो गए आई होप अच्छे से समझ में आए होंगे नेक्स्ट जी एनपी जी एनपी वह आई है जो GDP में विदेशों से होने वाली आई को जोड़कर हासिल होता है अब जी एनपी में क्या किया जाता है GDP जो हमें मिला है उसमें विदेशों से होने वाली आई को जोड़ दिया जाता है अब विदेशों से किस तरह की आई प्राप्त होती है तो सबसे पहली जो प्राप्त होती है वो है प्राइवेट रेमिटेंस जो हमें रेमिटेंस प्राप्त होता है प्राइवेट रेमिटेंस हमारे देश के लोग जो बाएर कंट्रीस में रहने के लिए जाते हैं काम करने के लिए जाते हैं वहाँ काम करते हैं और फिर अपने देश में अपने परिवारों के लिए कुछ पैसा भेजते हैं ठीक है, तो उसको कहा जाता है private remittance तो वो जो remittance आता है उसको GDP में add किया जाता है उसके अलावा विदेशों से जो भी loans लिये जाते हैं उस पर जो interest आता है उसे भी add किया जाता है ठीक है अब देखिए अब loans लिये गए हैं तो ये दोनों side से होता है एक होता है हमने loan लिया है एक होता है loan हमने दिये है तो अग हमने लोन लिया है तो हमें इंटरस्ट देना पड़ेगा ठीक है तो यह डिपेंड करता है कि हमारी विदेशों से होने वाली आए जादा है या फिर हमारे विदेशों में जाने वाले पैसा जादा है मतलब विदेशों को हम जादा पैसा भेज रहे हैं या विदेशों से पैस तो चैनल स Clay 6 x5ad by मुगल के कि अपारफ मना उपहाई Didum मौस्तली हमारे साथ क्या हूता है कि वीदेशों से जो हुती है डिये यृट से जाटा वीदैशों में जड Ci literal से ज़के पैसा जा रहा है हमारे देश से वह ज्यादा होता है डिये रहा हुता हय है और घ्ञ करता है उसमें GNP का यूज करता है ठीक है उसके लिए जी आफु बहुत important है और साथ में इसलिए भी important है कि यह जो जी एफ आफ और पी है यह show करता है कि दूसरे देशों के साथ हमारे relation किस तरह किसे हैं ठीक कि अनतराश्ट्री संबंद जो होते हैं उनको भी दर्शाने का प्रयास करता है क्योंकि इसकी वज़े से पता चलता है कि विदेशों से आय हमें कितनी हो रही है और अगर हो रही है तो किस दरिये से जादा हो रही है अगर कोई जरिया है जिस से जादा हो रही है तो कौन सी कंट्री है जो उसमें जादा contribute कर रही है तो इस तरह से जो अंतराश्च्छे संबंध होते हैं उन पर भी प्रकाश डालता है उनके बारे में भी बताता है ठीक है फिर fourth है NNP NNP क्या है GNP में से मूले कटोती को घटाने के बाद बचने वाली I मतलब GDP में से हम विदेशों से आने वाली I को जोड़ देंगे और माइनस कर देंगे मूले कटोती तो वो मिल जाएगा हमें NNP यहां कन्फ्यूज मत होएगा जब हमने GDP में से घटाया था तो हमें क्या प्राप्त हुआ था तब हमें प्राप्त हुआ था NDP ठीक है अभी हम क्या करें GNP में से घिसावट को हटा रहे हैं ठीक है तो दो फॉर्मूले होते हैं या तो GDP में विदेशों से होने वाली I को जोड़ दो और मूले कटोती को घटा दो तो मिल जाएगा NNP और या फिर GNP में से क्योंकि GDP और विदेशों से होने वाली आए ये दोनों मिलकर क्या बनती हैं GNP GDP और विदेशों से होने वाली आए इन दोनों को ही कहा जाता है GNP तो इसमें से हम मूले कटोती को घटा देंगे तो आ जाएगी NNP अब NNP के बारे में एक इंपोर्जन चीज़ें हम पर लिखे हुई है NNP किसी भी देश की राष्ट्रे आए को प्राप्त करने का सबसे अच्छा तरीका है NNP को देश की कुल आबादी से भाग देकर देश की प्रतिव्यक्ति आए का पता चलता है जो NNP हमें प्राप्त होती है उसे कुल आबादी से भाग देदेंगे तो प्रतिव्यक्ति आए का पता चलता है और एक चीज़ याद रखेगा यहाँ पर हमने जो चार ये दरश्टिकोंट देखे हैं GDP, NDP, GNP ये सब ही राष्ट्रे आए ही हैं लेकिन किसी को भी राष्ट्रे आए के तौर पर नहीं लिखा जाता है ये चीज याद रखेगा नेश्ट्रे आए को कहा जाता है और हमने पीछे question में भी देखा था कि राष्ट्रे आए हमें से राश्ट्री आय से अगर कुल आबादी को भाग दे देंगे तो फिर देश की प्रति व्यक्ति आय निकल जाती है ठीक है तो NNP में से अगर देश की कुल आबादी को भाग दे देंगे तो प्रति व्यक्ति आय का पता चल जाता है पर क्यापिटा इंकम मिल जाती है हमें जाहिन।